सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी विषय की दूसरी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम भाषा अभ्यास के पृष्ठ तीस और इकतीस करेंगे, तो आप बच्चे ढंग से सुनेंगे, ठीक है। दिए गए वर्णों से तीन तीन शब्द बनाइए। तो हमारे पास ये दो वर्ण दिए गए हैं, तो इनसे हमने तीन तीन शब्द बनाने हैं। जो पहला जो वर्ण है वो है प्या, तो प्या से बनेगा प्यास, प्यारा, प्याला, और भी बनेंगे जैसे प्यार, प्याऊ, ठीक है। और दूसरा जो वर्ण है वो है च। च वर्ण से जो शब्द बनेंगे वो हैं बच्चा, सच्चा, कच्चा। इसके बाद दिए गए जानवरों के घरों के सही नाम चुनकर लिखिए। अब बच्चों, जैसे कि हम सब घरों में रहते हैं ना, वैसे जो जानवर जो हैं वो भी अपने घरों में रहते हैं, तो उनके घरों को किस किस नाम से पुकारा जाता है वो हम यहाँ लिखेंगे। तो हमारे पास ये हेल्प बॉक्स दिया है, अस्तबल, घोंसला, गुफा, बिल। पहला है शेर। अब शेर कहाँ रहता है? शेर रहता है गुफा में, ये है गुफा। फिर चूहा, चूहा रहता है बिल में, ये है चूहे का घर। और आगे है घोड़ा, जो घोड़े का जो घर होता है उसको बोलते हैं अस्तबल, ये वो। आगे है चिड़िया, चिड़िया का घर होता है घोंसला, ये यहाँ पे, ठीक है। अगला है दिए गए जानवरों को उनके रहने के स्थान के वर्ग में लिखिए। अब यहाँ पर हमारे पास जानवर दिए गए हैं हाथी, मगरमच्छ, मछली, शेर, हिरन, शार्क, चीता, भालू, व्हेल, डॉल्फिन। अब ये जो जानवर हैं इनमें से कुछ पानी में रहते हैं और कुछ जंगल में रहते हैं, तो हमने इनको ये दो भागों में बांटना है। यहाँ पर लिखा है पानी में रहने वाले जीव, तो इस कॉलम में हम पानी में रहने वाले जीव लिखेंगे और इसमें जंगल में रहने वाले जीव। तो पहला है हाथी। अब हाथी रहता है जंगल में, तो यहाँ जंगल में इस वाले कॉलम में हाथी। मगरमच्छ, मगरमच्छ पानी में, तो यहाँ। मछली यहाँ, शेर यहाँ, हिरन यहाँ, शार्क पानी में रहती है तो इधर, चीता जंगल में, भालू जंगल में, व्हेल पानी में और डॉल्फिन भी पानी में। इसके बाद बाल दिवस से संबंधित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, हमारे देश में बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है चौदह नवंबर को।
अगला है, बाल दिवस क्यों मनाया जाता है? बाल दिवस मनाया जाता है बच्चों की खुशी के लिए। अगला है, बच्चे श्री जवाहरलाल नेहरू को प्यार से क्या बुलाते थे? तो बुलाते थे चाचा नेहरू। अगला है, चाचा नेहरू का प्रिय फूल कौन सा था? तो उनका जो प्यारा फूल था वो था गुलाब। आगे, दिए गए शब्दों को उनके समान अर्थ वाले शब्दों से मिलाइए। अब ये जो शब्द दिए गए हैं आगे इनके समान अर्थ हैं, तो हमने ये आपस में मिलान करना है इनका। जैसे जल, जल को बोलते पानी भी बोलते हैं, इसका समान अर्थ पानी है तो इसके साथ इसको मैच किया। फिर जंगल, जंगल को हम वन भी बोलते हैं। जानवर, जानवर को पशु भी बोला जाता है। ज़मीन, धरती, और एक और पृथ्वी भी बोलते हैं हम इसको। और आगे पेड़, पेड़ को वृक्ष। तो बच्चों इस तरह से आपने ये दोनों पृष्ठ अच्छे से लिखने और समझने हैं, ठीक है। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो।